असलाम अलेकूं मेरी यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप अमीद करती हूं आप ठीक होंगे अलापाक आपको अपने इफ्जों इमान में रखे हैं अच्छा जी आज मैंने बना यूँ थी दाल पतली सी जी मैं कहलो के मुंगी मसरा दी पतली जी दाल कदे खांते दिल करदा ह है कदे की अकसर ही दिल करता है और अच्छी भी लग दिये मज़ेदी लग दिये सो रही सी यासिन साब दा फूना है अब दराफे कहता मामा जी उठ जाएं खाना बना लें आप रिलेक्स हो के सो रही है तो पपा का फूना है के मानू कवों के भरी मिर्च वाला सालन पकाए तो मैं आपको बता दू कि मैं सुबा की नमाज पढ़के हां जी क्या बात है मैं सुबा की नमाज और कुरान पढ़के मैं नहीं सोती मेरी रुटीन है ये कि मैंने नमाज पढ़नी है और कुराने पढ़ना है मैंने फिर सोना नहीं है पता नहीं ये मेरी यादत है कि मैंने सोती मैंने बच्चों को नाश्ता बनाके यासिन साब को बेच के फिर मैंने लेट ना होता है तो आज वह भी नहीं लेटी थी कहीं जाना था सुबह के टाइम तो वह चली गई तो मैंने का आज कौन सा दोपैर का खाना बनना है तो मैं लेट गई बड़ी रिलाक्स थी पहले डाइनिंग टेबल नहीं था डाइनिंग टेबल आया पालिश होने के लिए चेरे गई हुई थी तो उसको साफ सूफ किया भी शीर नहीं बचा ही उसके उपर तो मैंने कहा चले आज मैं चिल मारती हूँ लेकिन नहीं वो नहीं ऐसा हो सका तो अब मैं नमास पड़ी जोहर की तो मैंने आप किचन में जाने लगी हूँ तो मैंने कहा अच्छा चले पापा को फून करे आजए मैं कहाना बनाती हूँ किच्छन से जाने से पहले एक चोटी सी बात यह करने थी आपसे कि अब दलवासे मुझे पानी देना कि अगर आप लोगोंने खुश होना है तो अपनी तरीफ सुने अगर आप लोगोंने मजबूत होना है तो अपनी तनकीद सुने कि अरे तनकीज सुनके मदना खूतु हो जाता और तनकीज को बर्धाश करें के उतने ही मदोथ हो जाएगे और जाए की से यडिये आप मैंने मैंने घुट्री से नकाल Стक лом पारण लाटये थोड़ी दिझा तूस्त के ऊ़िए ढब unes वे चीर आणा जलना जान को स्कून नहीं है वो नहीं रेस्ट कर सकती खास तो मेरी जैसी ओरते तो बिलकुल भी ना कर सकती चले जी ये गोश्ट मैंने गरम पानी में थोड़ी दे रखा है अगर नाग रखती तो फिर मैंने इसको बून के दूसरे तरी के सिपकाना था तीन अदद प्यास काटे ह है नीज़का रफली चॉप कर लिए ये एक चमच बरके हरी मिच्चिरों मैंने खुद की सिवी हैं ये दिखे मैंने ऐसे के चमच रखे हुए है प्लास्टर के बीच यह देखे ए एक चमच बर लशा अदर का पेस्ट यह देकिए यह बह्ने पेस्ट बना कर फ्रीजे किया ह तो इसके अंदर में यह चमच रखा हूए प्लास्टिक का तो टमाटर लेके थोड़ा सा पनी डाल के मैंने ग्रेंड कर लिया यह देखें चमच जीरा है खड़े मसाले हम डालें एक चमच जीरा है 3-4 लवरby मिर्चे हैं प्रुप्डे दार्चिनी के और एक चमच नमक नमक आप मैं अपने मसाप के अमताब कर दारी हूं आप अपने अपने अग्रेट आप डाल सकते हैं हल्दी नहीं जाएगी इसमें चेर्स की तरफ देखे तो दिल बहुत खुश हुआ क्योंकि पॉलशों ने के लिए गई हुई थी तो इनकी पॉशिस चेंज हो गई तो बहुत अच्छी वी गोल्डन कल गई पहले भी गोल्डन थी उपर से चेरे लाके निचे रखिवी थी तो डाइनिंग टेबल के जाहर है बचों को आदत थी मेरे बेडरूम की भी चेर्स खराब थी उनको भी बेज़ जा था उनकी भी पोशिश चेंज करवाई है वो भी बहुत अच्छी होगे उनकी भी पोशिश पहले भी ऐसी थी लेकिन थोड़ा सा कपड़ा चेंज करवाई है डाइनिंग टेबल माशाला से फालश हो के बहुत अच्छा लाग रहा था शाहन चेरों पे बहुत आ रही थी गोश्ट गल गया था तो मैंने कुकर से नकल के कड़ाई में डाल ली है तो ए जड़िया मैं कुपी रखी हुई है ये मैं तेन चर कुपी आयल दिया डालती है तो उसी अपने साब न ला पासा कदे हो तो अब मैंने डाल दिया गरम साला एक चमच बरके ठीक है जी सुकार दनिया दनिया का पोडर यानि के दनिया का पोडर चमच बरके वो डालने है तो अच्छी तरीके से हलाना है तो मेरा तो हलाने का स्टाइल देसी है इसी तरीके से मैं सालन पकाती हूँ यही मेरा देसी स्टाइल है तो बच्चे मुझसे पूछ रहे थे किचन में है यह बेटी तो उसने भी यही स्वाल किया ममाब सो रही थी तो आपने जल्दी से फ्रीज किया हुआ गोश्ट नकाल ला है तो पानी में रखा है तो जल्दी से सालन भी बना दी है रोटिगा भी बना दे तो आपका दिल भी नहीं का रहा तो अपने फिर भी बना दे तो मैंने कहा बेटे यह सारा कुछ मैंने अपनी मां से सीखा है अपनी दादी से सीखा है क्योंकि मैं अपनी दादी के से ज्यादा टायच थी तो हमारी थी ज्वैंड फैमली तो ज्वैंड फैमली में बड़े फाइदे हैं बहुत कुछ सीखने को मिलता है तो ये सारा कुछ बेटे मैंने जवैंड फैमिली में रह के सीख है तो वाइस ओवर मुझे इसलिए करना पड़ा था गली में शूर बहुत हो रहा था पता नहीं कोई काम हो रहा है बाहर तो इसलिए फिर मुझे वाइस ओवर करना पड़ा मैं अपने चाचुओं के साथ भी बहुत अटैच थी इसलिए कि कोई फुपी नहीं थी ठीक है जी इसलिए उन्होंने मुझे अपनी बेहनों की तरह ही रखा हुआ था अब मैं ध्री डारे हुँ तो ध्री में पूरी प्याली बार के नहीं डलाओ थोड़ा सा बचा लिए ध्री जाड़ा था तो अच्छी तरह इसको हला ना है याधर के फिर अद्रक मैंने काटके रखा हुए है तो इसको दाम दे नहीं है ठीक है, अल्लापाक सबके गरों में बर्कर डाले, खानों में, रिजक में सबके गरों में बर्कर डाले आप एक चमच लिमों का रास्ट डार रही हूं मैं रोटी ना भी गोल बने तो कोई मसला नहीं यह ना करोटी कहीं से मोटी हो, कहीं से पतली हो जहां से रोटी पतली होगी, वहां से जाल जाएगी और जहां से मोटी होगी, वहां से कच्छी रह जाएगी, फिर रोटी फूल दी भी नहीं अच्छा जी मटन हमारा बन गया है बच्छों को भूख भी बहुत लगी हुई है तो आब इसको सजाते हैं जैसे हम कहीं जाने लगते हैं खुद को तैयार करते हैं थोड़े से अध्रक के साथ और धनीये के साथ और इसकी बहुत अच्छी लुक नजर आएगी आपको देखने को भी अच्छा लगेगा और खाने में भी मज़ा आएगा चले जी खाना लग गया है तो बहुत खुश हैं अल्लापाक सबके रोजी रिसक में बर्कर डाले अच्छा जी आप लेते हैं आपसे इजाज़त इजाज़त लेने से पहले वासे एक बात कि वीडियो को पूरा देखा करें वीडियो को पूरा देखने से पता चलेगा कि वीडियो में क्या हो रहा है तो प्लीज वीडियो को पूरा देखा करें चैनल को सब्सकराइब भी किया करें तो लेती है आपसे जाज़त वीडियो को पूरा देखें दॉआ मत याads रखो लाफिज